ये इंडिया जो शब्द है उन लोगों को कम से कम मुँह से तो शोभा नहीं देता है। जो दे, अरे भाई देश के तोड़ने वाले गैंग के लोग, टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य वहाँ बैठे हुए हैं, जो कभी भी यूनाइटेड इंडिया को नहीं समर्थन करना चाहते हैं। जो कुछ लोग खालिस्तान के समर्थक है, कुछ लोग वहाँ पे कश्मीर के समर्थक, कश्मीर को अलग देश बनाओ, धारा तीन सौ सत्तर लागू मत होने दो किसी भी तरह से। और यही कांग्रेस के लोग थे ना जिन लोगों ने धारा तीन सौ सत्तर को पाल पोस के रखा था, और यही कांग्रेस के लोग मतलब लीड कर रहे हैं।
तो आपने आज आ...
लेकिन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ वैसे कोई लोग नहीं है जो देश को तोड़ना चाहते हैं। ये सभी लोग देश को जोड़ने वाले हैं। ये जो है यूनाइटेड भारत की बात करने वाले लोग हैं। ये दोनों में बेसिक अंतर आप समझने का प्रयास कीजिए। ये दोनों में बेसिक अंतर जो है, जब लोग समझेंगे तो पूरी तरह उनको समझ में आएगा कि ये बिल्कुल ही जो है इस तरह की बात जो वातावरण तैयार की जा रही है वो, वो ठीक नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं दिवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. बेंगलुरु में विपक्ष की सबसे बड़ी मीटिंग हुई और मीटिंग से ये निकल कर आया कि विपक्षी पार्टी के जो दल हैं अलग अलग, जो कि पीएम नरेंद्र मोदी के खिलाफ मुखालफत करने जा रहे हैं, उनका नाम जो है संगठित रूप से इंडिया होगा। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए BJP MLC Jeevan Kumar जी हैं। इंडिया जो है वो बन गया, लेकिन आप लोग इंडिया का इतना विरोध क्यों कर रहे हैं? नाम अगर विरोधी पार्टियां जो हैं अगर नाम चेंज कर दें तो आप लोग सहमत होंगे?
देखिए देखिए कोई भी पार्टी हो कुछ भी बना ले, हम लोग को उससे कोई आपत्ति क्या है। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ यदि कोई काम करेगा तो ये किसी को भी देश की जनता को बर्दाश्त नहीं होगा। आप समझने की बात करिए। और, और किस कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है कि आप इंडिया नाम का, इंडिया नाम का सब्जेक्ट आप रखें, इंडिया नाम का जो हमारा जो देश का नाम है उस नाम से कोई चीज़ को चलाएं, और यदि कोई इस पर आपत्तिजनक टिप्पणी करे, आपत्तिजनक पोस्ट करे, तो ये हमारे कहीं ना कहीं देश पर आघात होने की बात होती है। उसके हमारे देश, देश के बारे में गलत इमेज आता है। तो हम लोग किसी भी चीज़ का विरोध क्यों करेंगे? इंडिया, इंडिया तो भाई भारत एक अच्छा नाम है, लेकिन आप जान लीजिए कि जिस तरह की स्थिति उन लोगों, उन लोगों के पास है, वो लोग टुकड़े टुकड़े गैंग को लेके मतलब पूरा एक बड़ा नाम बनाना चाहते हैं, तो ये संभव नहीं है। ये, ये वही लोग हैं ना जो देश को तोड़ने वाले लोग हैं। आपको याद नहीं है क्या धारा तीन सौ सत्तर में अब्दुल्ला परिवार ने क्या कहा था, मुफ्त, मुफ्ती, मुफ्ती जी ने क्या कहा था, आपको याद नहीं है क्या?
हम्म।
ये खून के नदियाँ बहा देंगे ये लोग।
लेकिन लेकिन आपको नहीं लगता
इन लोगों को तो हक ही नहीं है कि इस तरह का जो है ना वातावरण तैयार करें, क्योंकि जो लोग देश के खिलाफ सोचता है, जो लोग देश को तोड़ने की बात सोचता है, जोड़ने की बात नहीं सोचता है, तो उन लोगों के मुंह से ऐसा शब्द भी शोभा नहीं देता है। आप जान लीजिए।
क्या शब्द शोभा नहीं देता इंडिया?
ये इंडिया जो शब्द है उन लोगों को कम से कम मुंह से तो शोभा नहीं देता है।
क्यों?
जो दे, अरे भाई देश के तोड़ने वाले गैंग के लोग, टुकड़े टुकड़े गैंग के सदस्य वहाँ बैठे हुए हैं, जो कभी भी यूनाइटेड इंडिया को नहीं समर्थन करना चाहते हैं। जो कुछ लोग खालिस्तान के समर्थक है, कुछ लोग वहाँ पे कश्मीर के समर्थक, कश्मीर को अलग देश बनाओ, धारा तीन सौ सत्तर लागू मत होने दो किसी भी तरह से। और यही कांग्रेस के लोग थे ना जिन लोगों ने धारा तीन सौ सत्तर को पाल पोस के रखा था, और यही कांग्रेस के लोग मतलब लीड कर रहे हैं।
तो आपने आज आ, तो आपने आज लगता है तेजस्वी यादव का बयान सुना नहीं, वो भी तो सवाल खड़े करें कि पीएम मोदी के पीछे कौन था, अगल में कौन था, सबके नाम गिना रहे थे सब। आप जिस जिस तरीके से पीएम मोदी ने कहा कि विपक्षी पार्टियां जो हैं वो भ्रष्टाचारी हैं सब, तो आज तेजस्वी यादव ने भी गिनवा दिए कौन कौन लोग पीएम मोदी के उस बैठक में खड़े थे।
देखिए तेजस्वी जी ने जो बात बताई उसमें और हम जो दोनों में डिफरेंस है, हम हम ये कहना चाहते हैं कि ये टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग जो देश को तोड़ तोड़ के अलग अलग राज्य बना के उसको देश बनाना चाहते हैं, वैसे लोगों का वहाँ जमात था। हर लोग चाहता है कि हम एक अलग देश बना के हम प्रधानमंत्री बन जाएं, अलग सिस्टम बना के हम वहाँ के हेड बन जाएं। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ वैसे कोई लोग नहीं है जो देश को तोड़ना चाहते हैं। ये सभी लोग देश को जोड़ने वाले हैं। ये जो है यूनाइटेड भारत की बात करने वाले लोग हैं। ये दोनों में बेसिक अंतर आप समझने का प्रयास कीजिए। ये दोनों में बेसिक अंतर जो है, जब लोग समझेंगे तो पूरी तरह उनको समझ में आएगा कि ये बिल्कुल ही जो है इस तरह की बात जो वातावरण तैयार की जा रही है वो, वो ठीक नहीं है।
आपको नहीं लगता कि विपक्ष की तरफ से बहुत ही स्मार्ट मूव है इंडिया नाम देना, क्योंकि एक वक्त था इंदिरा हटाओ का नारा दिया गया, लेकिन हुआ क्या, उल्टे ही इंदिरा जो है वो सत्ता में आ गई। तो मोदी हटाओ का नारा नहीं देना चाहते हैं ये लोग, इंडिया का नारा देना चाहते हैं ये लोग, भारत जोड़ो का नारा देना चाहते हैं, ताकि डायरेक्ट अटैक जो है वो पीएम मोदी पर ना हो और जो 2019 में हुआ वो सेम स्थिति इस बार ना हो।
देखिए, भारत जोड़ो का, भारत जोड़ो का नारा देने की बात जब कही जाती है तो ये उन लोगों को अधिकार है जो दिल से भारत को जोड़ना चाहते हैं, दिमाग से नहीं, दिल से जो भारत को जोड़ना चाहते हैं, ये उन लोगों को अधिकार है बोलने का। दिमाग, जो लोग दिमाग से जोड़ना चाहते हैं भारत को और दिल से भारत को तोड़ना चाहते हैं, वैसे लोगों से मेरा आग्रह है कि आप भारत जोड़ो के बजाय कुछ और नारा दे दीजिए जो कि आप, जो कि जनता को, जनता को ये पसंद ही नहीं आ रहा है।
आप ही सजेस्ट कर दीजिए एक आध नाम।
नहीं, हम कैसे सजेस्ट करें, उनका काम है। जनता जो जो जनता को ये पसंद ही नहीं आ रहा ना, सारी जनता में चर्चा के विषय हो रही है, सारे जनता बो, बोल रहे हैं कि ये, ये कौन लोग हैं, ये टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग हैं।
अच्छा अच्छा, आप बीजेपी पार्टी का कोई स्लोगन अगर चुरा लिया जाए तो आप लोगों को आपत्ति होगा?
देखिए, पार्टी का कोई किसी को चुरा के अपने पास रख नहीं सकता है। आप जान लीजिए, कोई किसी को चुरा के, चुरा के रख, रखने के लिए उनको ये चाहिए कि भाई उसको कैसे आप मेंटेन करेंगे। भारत, देखिए, भारतीय जनता पार्टी में क्या है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने आप देखिए क्या किया, गरीबों का शौचालय दिया। तो शौचालय देने के पीछे उनका मकसद था कि हमारे देश में जो है गरीब का उत्थान कैसे हो, उनका इज्जत कैसे बढ़े। राशन की व्यवस्था की, 80 करोड़ लोगों को राशन देने का काम किया। लोग सपना देखते थे कि उज्ज्वला गैस का जो योजना चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से घर घर में गैस पहुंच रहा है, कि बड़े लोगों के यहाँ घर में गैस मिलता था, आज हमारे घर में गैस हो, तो गैस देने का काम किया। अभी गरीबों का यहाँ, गरीबों के घर में शादी जब होती है तो 40% समझ लीजिए कि उनका पैसा मेडिकल में खर्चा होता है। तो लोग चिंता करते थे कि हमारी बेटी का शादी कैसे होगा, तो मोदी जी ने उसकी चिंता की और उनकी बेटी की शादी हो जाए अच्छे ढंग से, आयुष्मान योजना लागू किया उसके लिए, जिसमें 5 लाख का जो है, 5 लाख का बीमारी का पैसा उसे मिलता है। कई लोग तो 2 लाख में अच्छे घर बेटी की शादी करते हैं, गरीब आदमी, गरीब आदमी जो है। मोदी जी ने चिंता की कि जनधन खाता के माध्यम से उनका अकाउंट खुलवाया जाए। पहली बार ये देश में खुलासा हुआ, 70 साल में इस बात का खुलासा नहीं हो पाया था। ये 70 साल बाद खुलासा हुआ कि इस देश में 47 करोड़ लोगों के पास अकाउंट ही नहीं था। 53 करोड़ लोगों ने अकाउंट खुलवाया, 47 करोड़ फर्स्ट फेज में। उसके बाद इसका मतलब था कि वे लोग हैंड, हैंड टू माउथ थे, जिनके पास पैसा रहेगा वही ना बैंक में जमा करेंगे। तो गरीबों की चिंता करने वाले मोदी जी हैं, उनसे कहाँ कोई टक्कर ले सकता है, उनका तो कोई टक्कर लेने वाला है ही नहीं।
उनकी सोच को अप, उनकी सोच को आत्मसात करना पड़ेगा पहले नेताओं को, तब जाके उनकी टक्कर के बाद सोच सकते हैं, नहीं तो संभव नहीं है, जान लीजिए। और कम से कम अभी वर्तमान में देश में कोई ऐसा नेता नहीं है जो दिल से गरीबों के बारे में सोचे। इसलिए ही उनको कहा जाता है यशस्वी प्रधानमंत्री। भारत के पहले यशस्वी प्रधानमंत्री लोग कहते हैं, शौक से नहीं कहते हैं। लोग देख रहे हैं कि गरीबों के लिए उन्होंने काफ़ी काम किया। नौ साल में उनको मौका भी मिल गया, संजोग से नौ साल जनता ने दिया भी, ऐसा नहीं है यदि नहीं मौका मिलता तो कहाँ से करते। तो नौ साल में उन्होंने दिखाया। आज जो है पूरे हिंदुस्तान में जो रोड देख रहे हैं जिस पर आप चलते हैं, पहले patna से दिल्ली जाने में कितना समय लगता था। ट्रांसपोर्टर जो है पहले बोलते थे कि सर हम लोग 21 दिन में ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट लेके वहाँ पहुँचा पाते हैं। आज ट्रांसपोर्टर दो दिन तीन दिन में वहाँ पहुँचाते हैं अपने सामानों को, दो दिन में पहुँचाते हैं। आज आप बाई रोड जाइएगा तो बारह घंटा में पहुँचिएगा। कल जब आप बाई रोड जाते तो चार दिन पाँच दिन वो टूर होता था, पिकनिक होता था। आज यहाँ पे वंदे भारत की बात की जा रही है, आज छः घंटा में दिल्ली पहुँचाने की बात हो रही है। कहाँ से कहाँ बदल गया bihar, बताइए, पूरा देश कहाँ से कहाँ आ गया। आज यही देश है ना जहाँ पर हम जो है पहले कितना दिन में सफ़र करते थे और आज पाँच घंटा में सफ़र करने की बात कर रहे हैं। आप जान लीजिए कि मेट्रो जब हम जब छोटे थे और जर्मनी का मैगजीन हमारे यहाँ एक हमारे हमारे यहाँ एनजीओ था और उस एनजीओ में एक जर्मनी की मैगजीन आती थी और जब मेट्रो का चित्र देखते थे तो हमको लगता था कि हमारे देश में भी कभी शायद संभव हो पाएगा। लोग हमको भिखारी देश समझते थे, गरीब देश समझते थे। आज हमारा देश जो है गर्व से कहता है कि हमारी इकोनॉमी लंदन से आगे बढ़ गई है। आज हमारे देश को लोग को गर्व है कि हम यही देश हैं जो वैक्सीन के लिए पहले हम जो है दूसरे देशों पर डिपेंड रहते थे। आज हमारे देश ने कोरोना का वैक्सीन नहीं बनाया बल्कि 136 देशों को सप्लाई करके उसकी जान बचाने के काम किए। आज यही हमारा देश है ना जो मेट्रो में आज हम जो है जापान, जापान को भी आगे छोड़कर निकलने, निकलने की स्थिति में आ गए। तो दुनिया बदल रही है, हम मजबूत हो रहे हैं, आज दुनिया में हम ताकतवर हो रहे हैं। आज मोदी जी का नाम शौक से नहीं लेते हैं पूरी दुनिया में ताकतवर लोगों में। आज इसका कारण है इकोनॉमी के मामले में हम आगे बढ़ रहे हैं, आज हम टेक्नोलॉजी के मामले में आगे बढ़ रहे हैं, हर क्षेत्र में आगे बढ़ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर में आगे बढ़ रहे हैं। आज गति शक्ति का प्रोजेक्ट देखिए कितना डेवलप कर रहा है और उसके चलते हमारा विकास कितना हो रहा है। तो ये, ये सारी चीज़ें हैं और इन चीज़ों के मूल में है गरीबों का उत्थान। पंडित दीनदयाल उपाध्याय ने क्या कहा था कि जब तक जो, जो निचले पायदान पे लोग हैं, जो, जो सीढ़ी के निचले पायदान के लोग आगे नहीं बढ़ेंगे तो हिंदुस्तान का विकास नहीं हो सकता है। पहले जब हम खेतों में जाते थे तो जो है महिलाओं को देखते थे, युवा, यु, जो खासकर मतलब कि महिला के साथ साथ बूढ़े लोगों को देखते थे, बच्चियों को देखते थे कि वहाँ बरसात के समय में रोड पर मजबूर होते थे शौच करने के लिए। आज ऐसी स्थिति नहीं है। उस समय होता था कि बरसात में खेतों में पानी लगता था, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था शौच करने का क्योंकि उनके यहाँ शौचालय नहीं था। आज उन चीज़ों को आप नहीं देखेंगे। ओडीएफ हो गया, गांव गांव के गांव गांव पूरा यहाँ से है ओडीएफ करवा के जो है वहाँ शौचालय बनवाया गया और पूरे देश में एक स्वच्छता अभियान चलाया गया। और ये कांग्रेस वाले क्या बोलेंगे बताइए? ये तो शौचालय जब दिल्ली में अनाउंसमेंट हुई थी, जब इज्जत घर का अनाउंसमेंट हुआ था माननीय मोदी जी के समय में, तो उनका विरोध किए थे। ये लोग हंसी मजाक उड़ा रहे थे। इन लोगों को कहाँ देश की इज्जत से मतलब है, ये लोग तो देश की इज्जत से खिलवाड़ करने वाले लोग हैं।
चलिए थे बीजेपी के MLC Jeevan Kumar जो साफ तौर पे कह रहे हैं कि इंडिया नाम जो है वो नहीं रखना चाहिए। इंडिया से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं और ख़ासकर विपक्षी पार्टियों के खेमों में कई ऐसे दल हैं जो कि इंडिया को तोड़ना या कहें कि टुकड़े-टुकरे करना चाहते हैं। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation.